मिस्टर जिन, जो भी है मुझे साफ साफ बताइए।
अब मैं आपको सबसे वर्स्ट सिनेरियो बताने जा रहा हूं। अगर आपके हस्बैंड सच में इस मामले में दोषी होंगे और वो पैसे लेकर अब्रॉड भाग गए होंगे तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है।
आपराधिक तौर पर उनके पास आपके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला, तो मिस लैन, आपको दोषी नहीं माना जाएगा।
पर सिविल लॉज के हिसाब से आपको सारा कर्ज चुकाना पड़ेगा। क्योंकि लोवे उलान पर दो बिलियन युआन का कर्जा है तो आप बैंक्रप्सी भी फाइल कर सकती हैं। फिर कोर्ट आपकी सारी संपत्ति जब्त कर लेगा। क्योंकि मिस्टर पैंग इस मामले में दोषी होंगे तो कानून के हिसाब से उनकी निजी संपत्ति जब्त की जाएगी, जिसमें आपकी सामुदायिक संपत्ति भी शामिल हो सकती है।
आप और मिस्टर पैंग कई सालों से शादीशुदा है। अगर आप दोनों ने किसी प्रीनप पर साइन नहीं की है तो शादी के बाद से अब तक आप दोनों के नाम पे जो भी सेविंग्स, ज्वेलरी, बॉन्ड या स्टॉक्स जो भी है, उन सबको कर्ज चुकाने के लिए जब्त कर लिया जाएगा। ये आपको पता है ना? और फिर यूलान ग्रुप के जो भी शेयर्स आपके नाम पर होंगे वो भी छीन लिए जाएंगे।
लेकिन फिर तो उनके पास कुछ नहीं बचेगा। चलो मान लीजिए अगर मेरे अंकल सच में दोषी हैं तो उनकी सजा मेरी आंटी को नहीं मिलनी चाहिए ना? आंटी, अगर आप खुद को नहीं बचाएंगे तो क्यू क्यू का क्या होगा? उसका यूनिवर्सिटी का ही खर्चा सालाना पांच लाख युआन जितना हो जाता है। उसके फ्यूचर का क्या होगा?
लोवे युलान की हालत अभी डूबते जहाज की तरह है। अगर आप भी उसके साथ डूबना नहीं चाहती हैं तो उसका सिर्फ एक ही रास्ता है।
और वो क्या है?
मिस ली,
डिवोर्स।
नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता है।
आंटी शांत हो जाइए, हमें सिर्फ इसके लिए तैयार रहना है।
हरगिज नहीं, ये मैं सपने में भी नहीं सोच सकती हूँ। ये बस आपका अंदाजा है, अगर वो दोषी साबित हुए तो। मुझे अभी कुछ नहीं सुनना है, चलो यहाँ से। मुझे यकीन है पैंग वापस आ जाएंगे। चलो यहाँ से।
एक मिनट रुकिए, माफ कीजिएगा मिस्टर जिन, मैं इन्हें समझाकर वापस यहाँ पर ले आऊंगी।
मिस जाओ,
ओह,
मैंने इनसे जो पहला सवाल पूछा था उसके बारे में ध्यान से सोचना। शेंग एन हुई इस बार एग्जैक्टली किसे रिप्रेजेंट करने वाला है? जब इसका जवाब मिल जाए तब हमें कांटेक्ट कर लेना।
Thank you mister Jin, आपने हमारी बात सुनी उसके लिए शुक्रिया। आंटी की ओर से भी शुक्रिया। मैं इनसे इस बारे में बात कर लूंगी।
हम्म।
चलिए आंटी, चलते हैं।
चलो। Thank you mister Jin.
वैसे मानना पड़ेगा, इन्होंने बड़ी ही चालाकी से अपना हाथ खींच लिया, क्योंकि ये एक डिवोर्स केस है। इनके दिमाग को समझना तो नामुमकिन है।
ये तो मैं भी समझ में आ रहा है। मैं तो मिस किन और मिस ली को देखकर समझ गया था कि कुछ तो होने वाला है, वरना सोचो ना, Family डिपार्टमेंट के लॉयर को फाइनेंशियल डिपार्टमेंट की मीटिंग में क्यों बुलाया? मिस किन, मिस ली, मुझे लगता है कि ये सब कुछ अब आपके हाथ में है। अगर तुम लोग केस जीत जाओगे तो तुम लोग फेमस बन जाओगे।
अब तक हमें पता नहीं कि ये कौन हैंडल करेगा, वो आएंगे या नहीं ये भी नहीं पता। और अगर शेंगन हुई के पास ये केस आता है तो वो हम सबकी जीत होगी।
आपका दिल बहुत बड़ा है। ये होगा या नहीं होगा इसका फैसला आपको ही लेना है। वैसे भी डिवोर्स केस लड़ना तो Family डिपार्टमेंट का ही काम है, है ना?
क्या बात कर रहे हो? <laughs> तुम तो सीधा सीधा हम पर आरोप लगा रहे हो। दूसरे लोग क्या सोचते हैं उसे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम इस हद तक गिर सकती हो ये नहीं सोचा था। वैसे तो Family डिपार्टमेंट वाले भी क्रिमिनल डिपार्टमेंट वालों के बारे में ये कह सकते हैं कि वो लोगों को मारने के लिए उकसाते हैं ताकि उन्हें केस मिल सके।
हाँ, और कोई केस जब भी हमारे पास आता है हम तो उन्हें यही सलाह देते हैं कि डिवोर्स मत लेना।
मिस्किन, मुझे नहीं पता कि तुम क्या सोच रही हो, पर मैं तो ये केस जरूर लेना चाहूंगी। ये मुश्किल तो है, पर इसमें फायदा भी उतना ही है। क्या लगता है?
तुम तो ऐसे बोल रही हो जैसे केस ऑलरेडी हमें मिल चुका है, जबकि मिस्टर जिन खुद ही इसके बारे में श्योर नहीं, तो ये सोचने का सवाल ही नहीं उठता। और फिर मेरे पास पहले से ही बहुत सारे केसेस पड़े हैं। सच कहूँ तो दूसरों का केस लड़ने में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। तुम्हें क्या लगता है?
हेलो। अच्छा ठीक है।
हेलो? ठीक है, आती हूँ मैं।
मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, पर किसी को बताना मत।
तुम जो भी काम कर रही हो उसे बंद कर दो। तुम आज ऑफिस से जल्दी निकलोगी और अपने दोस्त जाई में पीआर से मिलने जाओगी। उससे कहना कि लैन जियाओतिंग का फाइनेंशियल स्टेटस चेक करे। और सुनो, मिस लैन उनके साथ काम करती थी तो वहां से उनकी डिटेल्स जरूर मिल जाएंगी।
ठीक है मिस किन। हम मिस लैन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्या?
अभी कुछ नहीं कह सकते, पर हम इन्वेस्टिगेट तो कर सकते हैं।
समझ गई। उन्हें गुमराह करने के लिए इल्यूजन क्रिएट करना है।
बिल्कुल। ये एड्रेस नोट डाउन कर लो। पैंग डिंग फैंग का अब्रॉड का एड्रेस है। मिस हाओ, हो सके तो मुझे पैंग डिंग फैंग का अब्रॉड का एड्रेस भेज देना, जिससे केस में आगे कॉम्प्लिकेशंस ना आए। पता लगाओ पैंग डिंग फैंग की अब्रॉड में अभी क्या सिचुएशन है।
ओके।
हम्म, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, किसी को भी नहीं।
ठीक है, तो मैं जाती हूँ।
तुम इस मामले में दखल मत दो। तुम्हें कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट में जाने की ज़रूरत है। बस वहां जाकर कोई गलती मत करना। इस मामले से दूर रहो, ये अभी बहुत गर्म है। ये तुम पर भारी पड़ सकता है।